सबसे पहले हम समझते हैं कि notes बनाने की वैग्यानिक विधियां क्या होती है UPSC topper से लेकर विश्य के अलग-अलग हिस्सों में notes को कैसे बनाया जाता है और notes को कैसे propagate किया जाता है तो notes making method में अगर हम बात करें आप चाहें तो लिख भी सकते हैं यह वो परंबार अगत नोट्स नहीं है, जो कोचिंगों में आपको दिये जाते हैं, भारी भर कम PDF दिये जाते हैं, घंटों आपको लिखाया जाता है, लिखो, अब यह फलाना डिकाना प्रत्वी ऐसी है, प्रत्वी ऐसी और आप जो है, वो लिख कर लाते हैं, फिर घार जा मैंने फोटो भी शेयर की थी, कि मेरे क्लास में, मेरे बच्चों के जो नोट्स होते हैं, वो कॉपियों में नहीं होते हैं, दीवारों पे होते हैं, ताकि हर समय वो इसको रिवाइस कर सके, उसमें जो है, वो कुछ एड़ान कर सके, तो let's start it, हम लोग शुरू करते हैं इसक यानि कि कम शब्दों में अधिक से अधिक जानकारी, ये एक बड़ी वैग्यानिक मैथड होता है, जो एक प्रवाह के साथ चलता है, कीवर्ड को लेते हुआ आगे की तरफ बढ़ता है, जैसा कि आप लोग देख रहोंगे, जो EWS बैच है, मैं उसमें जो नोट्स दे रहा वाओ गंटो गंटो, उसके बाद उसको जो है, वो याद करने में उसकी ऐसी तैसी होती है, तो आज की समय में वो competition से पिछड जाएगा, आज वो वक्त नहीं है, कि कुछ हजार, दो हजार, या बीस अजार, पचास जार लाक लोग exam दे रहे, आज एक एक exam के लिए लाको ल पहुचान पहुचाएगा, so let's start it, आगे हम लोग बढ़ते हैं, और हम बात करते हैं, less word, more information, right, यानि कि LWMI के बारे में हम लोग बात करने जा रहे हैं, तो जो सबसे पहला आज हमारा topic है, इस method को हम आज सीखेंगे, दूसरा होता, thought mapping, यह उससे जादा advance होता है, इसमें हम color corrections से लेकर, जो है, वो coding तक के process का इस्तमाल करते हैं, यह एक ऐसा notes होता है, जो आपकी ददस 20-20 page की information है, उसको एक छोटे से part पे लेकर चला आता है, इसको thought mapping process कहते हैं, इसमें numbering, coding, color corrections, यह सब कुछ होता है, आपके notes को कोई और पढ़ी नहीं सकता, सिर्फ आप उसको समझ पाएंगे, इसके बाद तीसरा होता है, synopsis, आपने अक्सर मेरे मुझ से सुना होगा, कि toppers notes नहीं synopsis बनाते हैं, ठीक है, मैंने कई toppers के notes देखे हैं, उनके notes को उनी से पूछना पढ़ता है, भाया, यह लिखा क्या है तुमने, हमें नहीं समझ में आ रहा है, वो इतने shortest क अगर exam से पहले वो हलका सा भी अगर revise कर लें, तो उसमें एक एक पेज में वो सारे symbols के थू, तमाम तरह से, वो synopsis बनाते हैं, यह third stage होता है, जहां में synopsis बनाना सीखते हैं, और जो इस बार मेरे बच्चों ने मेरे साथ enthusiasm दिखाया, जब मैने उन्हें यह सिखाई, thought mapping synopsis तो हमने एक नया method डबलब किया, note art method, ठीक है, इसको हम लोग note art method कहते हैं, यानि notes और art को मिला कर, notes बनाना बोरिंग नहीं, notes बनाना रूची कर, बच्चों ने का, सर इतना मज़ा आ रहा है notes बनाने में, पहली बार ऐसा लग रहा है कि हम किसी boring काम को करने बज़ा बहुत interesting work को कर रहे हैं, तो जो final stage होती है, वहाँ note art होता, आप खाली बैठे हैं, आप stress में, आप note art बनाना शुरू के, आपका notes भी बन रहा है और आप जो है, वो अपनी hobby को भी double up करते चले जा रहे है, this is known as note art method, ये हमारा note art method कहलाता है, तो ये चार smart methods होते हैं, दुनिया में notes बना हम सभी जानते हैं कि smart notes बनाना चाहिए, एगरी करते हैं, आप yes no मुझे बताते रहे हैं, हम से कहा गया है कि smart notes बनाने चाहिए, और smart notes बहुत जरूरी होते हैं, हमें ये भी बताया गया है कि sir जो और स recent hard with short notes बनाते हैं, organic notes बनाते हैं, उनको कभी भी update कर सकते हैंTI उसको interlink कर सकते हैं या आपने सुना होगा येस नो कुछ बताईए मुझे हाँ कभी नहीं सुना हाँ सुना है सर कि अलग तरीके नोट बनाते हैं हमारे स्कूल कॉलेज में अलग तरीके समय सिखाते हैं राइट